असलाम अलेकुम वर्ज, वेलकम बैक, इस वीडियो का टोपिक है, अक्सपोर्ट पोली लेंड वर्टक्स वर्टक्स राम आट ओकर्ट टू एक्सल, ओके, सेम ड्राइंग है, जो हमने लास्ट वीडियो में यूज की है, यहाँ पे मेरे पास लिस्प है, मैं इसमें लोड करता हूँ, ओके, यह लिस्प है दो, ओके, कि यहाँ पे मैने इनको लाके, ड्रॉप किया है, इडि, टू, ओके, यहाँ पे पास पूछा जा रहा है, ठीके, मैं पास स्लेक्ट करता हूँ, यहाँ पर मैंने जो byte 5 नाम आ रहा है मैं इसी को accept कर रहा हूँ save select polyline तो यहाँ पर अगर आप देखें अभी तो यहाँ पर कोई number गयरा नहीं है इसमें ठीक है जैसे मैं इस पर click करता हूँ ठीक है राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखें यहाँ पर कुछ नंबर अपियर हो गया है ठीक है तो यह स्टेशन वाइज जो है वो नंबर अपियर हो गया है यहाँ पर टीक है 46 वर्टक्स थे इसमें और यह export हो गया है अभी हम इसको ओपन करके देखते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह हमारे पास जो है इसमें यह data export होके आ गया है ठीक है 46 वर्टक्स थे 46 के 46 यहाँ पर एक्सल में आ गया है यह एक method था अभी हम दूसरा method ट्राइब करते हैं इसमें ठीक है दूसरी इसकी command है test width टेस्ट road width तो इसमें यह लिस्प करेगी पहले हमने सिर्फ central line का data export किया है अब भी हमारा right और left में अगर variable offset हो तो वो भी हम export कर सकते हैं इसमें मैंने fix से ही रखा हुआ है पहले आपने alignment जो है वो central line select करनी है उसके बाद आपने यहाँ पर message आ रहा है right ओके उसके बाद आपने left polyline पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको increment station का पूछा जा रहा है ठीक है तो यहाँ पर मैं इसको 25 ही करता हूं ओके और यहाँ पर मुझे फिर message आ रहा है file save करने के लिए तो यहाँ पर मैंने इसको जो folder था मेरे पास मैंने इसको set किया और इसको मैं 03 का नाम देता हूं save ओके यहाँ पर यहाँ पर यह फाइल अभी open हो रही है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह सारे station offset coordinate जो है वो आ गए अगर यह line आपकी 3D हूं तो वहाँ पर इस पर साथ आपके polyline भी elevation भी इसके साथ आपका आ जाएगा तो इसको बाद में मैं लिंक दे दूंगा description में आप लोग देख सकते हैं उसमें के यह data हम कैसे sort कर सकते हैं ओके थैंस वर वाचिंग अल्लापिस